दोस्तों आप सभी का आउसधी एंड हेल्थ में स्वागत है आज हम बात करने बाले हैं काली मिर्च के बारे में काली मिर्च जो है मसालों के साथ साथ इसमें आउसधी गुड़ों का भंडार चिपा हुआ है दोस्तों यह जो है आउसधी के बनाने के लिए बहुत वर्षों से इसका इस्तमाल गयाता है यह जो है मसालिक में इस्तमाल होता है सबजियों का खानों का जो है यह स्वाद बढ़ाता है ऐसा कोई घर नहीं है जहां पर काली मिर्च का प्रयोग नहीं होता होगा दोस्तो काली मिर्च का जो है मसालो के रानी कह जाता है इस वीडियो में आपको काली मिर्च के और सधी गुरों के बारे में बता जाएगा आप इस वीडियो को बेना स्क्रिप के उए लाश्ट्रक देखे अगर आपको आयरुवेदिक जड़ी बूटी और दवास सम्मधने जानकारी चाहिए तो चैनल को जरू सस्क्राइब कर ले इसका जो है बनस्पति नाम पाइपर नाइग्रम होता है इसे हिंदी में मरिच, मीरच, गोल मरिच, काली मरिच, दच्छडी मरिच और संस्कित में इसे जो है पवित्र, स्याम, बेड़ुजू, कोकल, वरिष्ट इन समनामों से जाने जता है यह जो है आखों के बिमारी के लिए बहुत ही फायद मनता है आखों की रोशनी बढ़ाने के लिए रोजाना सुबह आधा से एक ग्राम काली मरिच, एक चमस घी और उसमें थोड़ा सा मिश्री मिला कर दूद के साथ लेने से आखों की बिमारी में लाब होगा दार्द दर्द में बहुत ही फायदे मनता है काली मिर्च को एक से दो गराम चूड बना ले, अमरूद के पत्तों को पीछले और उसका काढ़ा बना कर इससे कुला करने से दाप दर्द में जो है अराम मिलता है सेना नमक, काली मिर्च, नीबू, सहद को मिला कर तालू पर लेव करने से मूँ के छालो में भी लाब होता है दो से तीन ग्राम काली मिर्च का चूड और सहद घी मिला कर इसे सुबच साम चाटने से जो है खासी दमा सर्दी जुखाम के समस्या में आराम होता है